मैं जब भी नहाने जाती तो कोई मुझे छुपकर देखता था। घर में मेरा छोटा बेटा और मैं अकेले रहते थे, लेकिन मैं अपने बेटे पर शक नहीं कर सकती थी। एक दिन अचानक मैं अपने बेटे के कमरे में गई। उसका मोबाइल देखकर मेरी चीख निकल गई। उसने तो मेरी आज फिर से मैं इसी उलझन का शिकार थी। जैसे ही मैं नहाने के लिए वॉशरूम में जाती, मुझे लगता है कि अजीब सी नज़रें हैं जो मुझे देख रही हैं। मैं चारों तरफ़ नज़रें घुमाकर देखी, लेकिन मुझे वहाँ पर कोई भी नज़र नहीं आता था। मेरा वॉशरूम में सिर्फ़ एक ही रोशनदान था, जिसे मैं अच्छी तरह से बंद कर देती थी, लेकिन फिर भी ऐसा लगता था जैसे चारों तरफ़ दीवारों पर आँखें गड़ी हुई हैं जो मुझे देख रही हैं। मैं कोई वहमी किस्म की औरत नहीं थी, लेकिन मैं पूरा वॉशरूम देख चुकी थी, कहीं कुछ भी मुझे नज़र नहीं आया था। मैं जैसे ही नहाने जाती, जल्दी ही बाहर निकल आती। कभी कभी तो मुझे लगता है कि शायद मैं किसी दिमागी बीमारी में गिरफ़्तार हो चुकी हूँ। आज भी मैंने बहुत जल्दी से साफ लिया था और फटाफट से कपड़े बदलकर वॉशरूम से बाहर आ गई थी। पिछले कुछ महीने से मेरे साथ यही हो रहा था। मुझे हर वक्त ऐसा महसूस होता था कि मैं किसी की नज़रों में हूँ या मुझे कोई देख रहा है, और इस बात की वजह से मैं इस कदर परेशान थी कि शायद लफ्ज़ों में अपनी परेशानी को बता नहीं सकती थी। ना तो मैं कोई जवान, खूबसूरत, हसीन लड़की थी कि मैं किसी पर शक करती, बल्कि उम्र के जिस हिस्से में थी वहाँ तो कोई भी ऐसी हरकत मुझ जैसी औरत के साथ करने का सोच भी नहीं सकता था। और मेरे घर पर हम सिर्फ दो ही शख्स थे, एक मैं और एक मेरा बेटा। मेरे पति के देहांत को बारह साल बीत चुके थे। मेरे पति की किराए की दुकान थी और इसी किराए से सहारे से गुजारा हो जाता था। अब तो मेरा बेटा नौकरी भी करने लगा था। वह सुबह को ऑफ़िस जाता तो शाम को ही वापस आता। पूरा दिन घर में मेरे अलावा कोई नहीं होता था। नौकरानी भी आती और काम करके चली जाती। फिर यह कौन सी नज़रें थी जो हर वक्त मेरा दीदार करती थी। मुझे लगता कि जैसे मैं किसी नज़रों के जाल में फंस चुकी हूँ। कोई हर पल मुझे देखता है और जब यह नज़रें वॉशरूम में मुझ पर उठती हैं तो मुझे एक अजीब सी उलझन होने लगती है। मैं अपनी तकलीफ़ को बयान नहीं कर पा रही थी कि मैं तकलीफ़ से गुजर रही हूँ, क्योंकि मेरे सामने कोई न था। और यह एक ऐसी समस्या थी कि मैं अपने बेटे से भी इसका ज़िक्र कर नहीं सकती थी। वह मेरे बारे में क्या सोचता, मेरी बात को कैसे लेता। शाम को जब मेरा बेटा करण ऑफ़िस से वापस आया तो मैं खाना गर्म करके सामने रख दिया। मैं किसी गहरी सोच में थी कि जब मेरे बेटे ने मुझसे कहा, आप किन सोचों में गुम हैं? इसकी आवाज़ पर मैं चौंक गई थी। मैंने नहीं मैं सिर हिला दिया। मैं इसे क्या बताती, जिस बात का मुझे खुद भी ठीक से पता नहीं था। बहरहाल मेरे बेटे का रवैया मुझे उखड़ा ही रहता था। मैं इसे हमेशा बात करते हुए हिचक जाती थी।
एक बार मैं रात को करण को दूध देने का गिलास उसके कमरे में देने गई तो वह अपने लैपटॉप में किसी कदर बिज़ी था। मेरे आने का उसे पता तक नहीं चला था। मैं उसके पास आई और साइड टेबल पर दूध का गिलास रख दिया। इससे पहले कि मैं वापस पलट कर जाती, उसके लैपटॉप पर जो मंजर मैंने दिखा, मेरी तो रंगत ही उड़ गई थी कि फ़ौरन ही करण लैपटॉप बंद करने लगा। मुझे देखकर बोलने लगा, कहने लगा, यह क्या तरीका है किसी के कमरे में आने का? आपने दरवाजे को बजाया क्यों नहीं? मैं एकदम ही घबरा सी गई। मैंने माना यह मेरी गलती थी, मुझे दरवाज़ा बजाकर आना चाहिए था, लेकिन वह मेरा बेटा था, इसलिए मैं यूँ ही चली आई। लेकिन यह नहीं जानती थी कि यह सब कुछ बहरहाल मैं मेरे कमरे से बाहर निकलकर अपने कमरे में आ गई। अपने बेड पर बैठकर अपने दोनों हाथों से अपना सर पकड़ लिया। मेरे दिमाग में अलग अलग ख्याल आया जो उसने मेरी रूह को हिला कर रख दिया था। मुझे इससे नहीं सोचना चाहिए था, वह मेरा बेटा है, ऐसा कैसे कर सकता है? मेरा दिमाग कैसे सोचने पर मजबूर हुआ था। मेरी आँखों से तकलीफ़ के आँसू बहने लगे थे। जो कुछ मेरे दिमाग में घूम रहा था, इसे सोचना भी मुझे पाप लग रहा था। मैंने खुद को झटका और समझाया कि नहीं, ऐसा मुमकिन ही नहीं है। कोई भी बेटा अपनी माँ के साथ ऐसा सब नहीं कर सकता। लड़के इस उम्र में ऐसी गलत चीज़ें देख लेते हैं, लेकिन इसका मतलब वह नहीं जो मैं सोच रही हूँ। बड़ी मुश्किल से मैंने खुद को नॉर्मल किया था। एक दिन मैं सहन में खुले हुए कपड़े फैला रही थी कि जब सामने घर की छत पर मुझे लगा कि किसी कैमरे की फ़सल मुझ पर पड़ी है। मैंने हैरानी से पलट कर देखा, किसी की परछाई सी नज़र आई, जैसे वहाँ कोई खड़ा हुआ मुझे घूर रहा था। मगर जैसे ही मेरी नज़र पड़ी, ऐसा लगा कोई वहाँ से एकदम पीछे हटा हो। मैंने गौर से देखने की कोशिश की, लेकिन सामने की छत मुझे उस वक्त खाली नज़र आ रही थी। लेकिन मुझे पूरा यकीन था कि कुछ देर पहले कोई वहाँ खड़ा मुझे ही देख रहा था। किसी ने शायद अपने मोबाइल से मेरी तस्वीर ली थी। मेरा दिल बुरी तरह से धड़कने लगा था। इस मोहल्ले में आए हमें अभी कुछ ही महीने हुए थे और जब मैं इस घर में आई थी, मैं परेशान होकर रह गई थी। मुझे हर वक्त यह महसूस होता कि मैं किसी की नज़रों में हूँ और कोई मुझ पर ध्यान दे रहा है। आसपास के मोहल्ले में अभी तक किसी से भी मिल नहीं पाई थी। कुछ मेरा नेचर भी अलग रहने का था और मेरा बेटा भी शक्ति मिजाज का था। मोहल्ले में आते ही इसने मुझे कहा था कि आपको ज़्यादा मोहल्ले के मेल जोल बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, बस अपने घर पर ही रहा करो। करण मेरा सौतेला बेटा था। बहुत कम उम्र में ही मेरे माँ बाप ने मेरी शादी करण के पापा से करा दी थी, क्योंकि मैं एक गरीब लड़की थी। करण के पापा मुझे 20 या 22 साल बड़े थे। मेरी शादी को आठ साल ही गुजर चुके थे कि पति भी चल बसे थे। मैं सत्रह साल की थी जब मेरी शादी हुई थी और पच्चीस साल की उम्र में मैं विधवा भी हो गई थी। पति के देहांत को अभी बारह साल गुजर चुके थे।
मैं देखने में अभी भी जवान ही लगती थी। अक्सर कहीं हम माँ बेटे जाते तो लोग मेरे बेटे से यही कहते थे कि शायद मैं इसकी बड़ी बहन हूँ और यह वजह थी कि करण को मुझसे एक तरह की चिढ़ हो चुकी थी। वह मुझे घर से बाहर निकाल नहीं निकाल देता था। मुझे हल्के कलर के कपड़े बनाकर देता था। कहता था कि आप अपने बाप की विधवा हैं, मुझे इसी रूप में अच्छी लगती हैं। मैं बिल्कुल सादा हुलिया अपना लिया था। हर वक्त जब भी करण घर पर आता तो घर को एक अजीब नज़रों से देखता, जैसे कि इसके पीछे मैंने घर पर किसी को बुलाया हो। चारों तरफ़ सहन में नज़रें दौड़ाता, कभी मेरे कमरे में चला जाता, पूरे घर को ऐसे देखता जैसे कुछ ढूंढ रहा हो। जब मैं पूछती तो कहता कुछ नहीं, अपने काम से काम रखा करो। मैं नहीं जानती थी कि इसके साथ क्या मसला था, लेकिन इस वक्त वही मेरे सहारा था, बेटा भी था और मैंने हमेशा उसे बे, उसे ही बेटा समझा था। इसीलिए खामोशी से उसका रवैया बर्दाश्त करने पर मजबूर थी, क्योंकि करण के अलावा मेरा कोई दूसरा सहारा ना था। बहरहाल मैं अपनी उलझन का शिकार थी और ऊपर से बैठी भी चस्की मिजाज का था। अभी मैं यह मामला हल भी नहीं कर पाई थी कि एक नई मुसीबत आ गई थी कि बराबर वाली छत से कोई मुझे देखता था और मैं तस्वीर भी ली थी। कहीं यहीं से तो मुझे वॉशरूम में मेरे दिमाग में आने लगा। इस नई सोच में मुझे फिर से हैरानी में डाल दिया। मैंने फिर से खुद को झूठी तसल्ली दी कि क्योंकि मैं वॉशरूम का कोना कोना देख चुकी थी, कहीं ना तो कोई कैमरा लगा था, ना कोई कुछ ऐसा सुराग था जिसे कोई झांक सके। जो भी था, लेकिन यूँ किसी का छत पर मुझे देखना एक गलत ही हरकत थी। एक बार मेरे कमरे के घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं इस वक्त किचन में खाना बनाने में बिज़ी थी, क्योंकि करण के ऑफ़िस से आने का वक्त था। मुझे लगा शायद वह आ गया है, लेकिन मैंने जैसे ही दरवाज़ा खोला तो एक अट्ठाईस साल का नौजवान मेरे सामने खड़ा था। तकरीबन करण की उम्र का था। मुझे देखकर मुस्कुराने लगा। उसके हाथ में बिरयानी की प्लेट थी। कहने लगा कि मैं पड़ोस से आया हूँ। आप लोग शायद नए नए इस घर में शिफ्ट हुए हैं, इसलिए माँ ने कहा कि पड़ोसियों के यहाँ बिरयानी दे आओ। मैंने उसके हाथ से प्लेट पकड़ी तो वह अंदर आने के लिए एक कदम बढ़ाने लगा, लेकिन मैं इसके सामने खड़ी हो गई। मैंने कहा, बेटा, तुम यहीं खड़े हो जाओ, मैं तुम्हें खाली प्लेट वापस लाकर देती हूँ। यह सुनकर तो वह हैरत में आ गया। कहने लगा कि मैं इतना भी छोटा नहीं हूँ कि आप मुझे बेटा कह दें। आप मुझसे बस कुछ ही साल तो बड़ी होंगी, इसलिए मुझे बेटा बेटा मत कहें। कि इसकी बात सुनकर तो मैं जे हैरत से देखने लगी थी। मैंने कहा कि मेरा बेटा भी तुम्हारी उम्र का है। यह बात सुनकर उसने पूरी आँखें फैलाकर मुझे देखा, कहने लगा, वह लड़का आपका बेटा है? मैंने तो समझा कि आपका छोटा भाई है। यह कहकर वह बड़े ही आराम से घर के अंदर दाखिल हो गया। मैं तो उसे देखते ही रह गई थी। करण के आने का वक्त भी हो रहा था, इसलिए मेरा दिल डर के मारे कांपने लगा था।
करण बोड़ा खुले मिजाज का था, कहने लगा, आपका नाम क्या है? मैंने कहा, तुम्हें क्या मतलब? तुम मुझे आंटी कह लो। इस बार, इस बात पर उसने अपनी दोनों आँखें ऊपर करके कहने लगा कि नहीं जी, अभी आप इतनी भी बूढ़ी नहीं हुई कि मैं आपको आंटी कहूँ। अच्छी खासी खूबसूरत और जवान है, मैं तो आपका नाम से ही आपको पुकारूं। यकीनन वह भी आपकी तरह बहुत खूबसूरत होगा। इससे पहले कि मैं इससे के इस तरह से ऐसे अंदाज पर गुस्सा करती, कहने लगा, चलो, नाम ना बताओ, एक कप चाय ही पिला दे, पड़ोसिया का भी कुछ हक होता है। यह कहकर वह सहन पर रखी कुर्सी पर आराम से बैठ गया। मैं किचन में आ गई, जल्दी से प्लेट खाली की, गैस पर चाय ही रख दी। मेरा दिल इस वक्त इस बात पर घबरा रहा था कि कहीं करण ना आ गया तो ना जाने किस नजरों से मुझे देखेगा, क्या सोचेगा। वह खाली घर को भी देखता है जैसे कोई घर में छुपा बैठा हो। जल्दी जल्दी से मैंने एक कप चाय बनाई और इस लड़के को दी। मैंने कहा कि अपनी माँ से thanks कहना और चाय पीकर बाहर जाते हुए दरवाज़ा बंद कर देना, मुझे जरा किचन में काम है। यह कहकर मैं किचन में रोटी बनाने चली गई, क्योंकि करण किसी भी वक्त पहुंचने वाला था और मैं इस लड़के से ज्यादा बातचीत करना नहीं चाहती थी। दस मिनट बाद ही खाली कप इस लड़के ने किचन के दरवाजे से मुझे अंदर पकड़ाया। कहने लगा, चाय भी आपकी तरह बहुत ही मीठी थी, बहुत बहुत शुक्रिया, मैं फिर आपसे फुर्सत में मिलूंगा और अपने घर वालों को भी लाऊंगा। वह कहकर घर के दरवाजे से बाहर चला गया और दरवाज़ा भी जाते हुए बंद कर गया। मैं तो इसकी बातें सुनकर चकरा कर रह गई थी। अभी मैं इस लड़के की बातों के बारे में ही सोच रही थी कि जब दरवाजे पर बड़ी जोर से दस्तक हुई। मैं तो बुरी तरह से कांप गई थी। जल्दी से किचन से बाहर आई और मैं दरवाजे के पास पहुंचने लगी। कौन है करण की बड़ी गुस्से वाली आवाज़ मुझे सुनाई दी थी। कहने लगा, दरवाज़ा खोलो, मैं हूँ। दरवाज़ा खुला तो बड़े गुस्से से घर में दाखिल हुआ। मुझे कहने लगा, घर के बाहर कौन निकल रहा था? करण की आंखें इस वक्त ना जाने किस वजह से लाल थी। वह बहुत ही गुस्से में था। मेरी जुबान ना चाहते हुए भी लड़खड़ा आई थी। मैंने कहा, कोई पड़ोसी लड़का था, बिरयानी लेकर आया था। वह मेरे करीब आकर खड़ा हो गया। मेरी आंखों में आंखें डालकर कहने लगा, किससे पूछ के दरवाजा खोला था आपने? क्या एक बात आपको समझ नहीं आती? यहाँ कोई भी आए आप दरवाजा नहीं खोलेंगे, किसी से बात नहीं करेंगे। कोई ज़रूरत नहीं है पड़ोसियों से मेल जोल बढ़ाने की। अगर आप अपनी हरकतों से बाज आज नहीं आई तो मैं ताला लगाकर जाऊँगा कल से। यह कहते हुए वह सीधा अपने कमरे में गुस्से से चला गया। उसने अपने कमरे का दरवाज़ा भी बड़ी ज़ोर से बंद किया था। मुझे लगता था कि जैसे मैं करण की माँ ना हूँ, उसकी खरीदी हुई गुलाम हूँ। मुझे सांस भी मेरी मर्ज़ी से लेने नहीं देता था। बहरहाल मैंने खाना गर्म किया और करण के लिए खाना लगा दिया। खाने के दौरान ही वह मुझे बार बार इसी लड़के के बारे में पूछता रहा और बार बार मुझे यही कहता रहा कि दोबारा मैं दरवाजे पर किसी को ना देख लूँ। रात को मैं अपने कमरे में लेटी तो मेरे मोबाइल पर एक अननोन नंबर से मैसेज आने लगा। उसमें लिखा था कि आप बहुत ही खूबसूरत हैं और प्यारी हैं। मेरा दिल चाहता है आपसे जी भर के बातें करूँ और आप इतने हल्के रंग ना पहना करो। अगर आपने नीले रंग के कपड़े पहने तो आप बहुत ही जचेगा, जैसे कि आपने इस दिन सहन में पहना था। यह मैसेज पढ़कर मैं बुरी तरह से घबराई थी। इसका मतलब मेरा शक गलत नहीं था। वाकई कोई था जो मुझे देखता था। चलो समझ में आता है, क्योंकि बहुत से घर थे, उनकी छत हमारे घर से ऊँची थी और साफ़ साफ़ दिखाई देता था और मेरा किचन शहर में ही था, इसलिए मेरा ज़्यादातर वक्त सहन में ही गुजरता था। लेकिन जो नज़रें मुझे खुद पर अपने वॉशरूम में उठती हुई महसूस होती थी, वह मुझे जीते जी मारती थी। मैंने फ़ौरन से मैसेज डिलीट किया और मोबाइल ऑफ़ कर दिया। मैं इसी वक्त पानी पसीने से हार चुकी थी। मुझ पर अजीबो गरीब सी घबराहट छाने लगी थी। कौन था जो मेरी ज़िंदगी में और जहर घोलने की कोशिश कर रहा था? मैंने अपनी ज़िंदगी कभी भी खुशी से नहीं गुजारी थी। करण के पापा भी ऐसे ही थे, शक्की मिजाज के थे और शायद मुझ पर इसलिए इतना शक करते थे कि मैं कम उम्र थी और मुझसे बाईस साल बड़े थे। मैं खूबसूरत भी बहुत थी, इसलिए हर वक्त उनके शक का निशाना बनी रहती थी। उन्हें लगता था कि पता नहीं मैं किसी दूसरे लड़कों के से चक्कर चला लूँगी। मैं बार बार उन्हें रो रो कर यकीन दिलाती, लेकिन उन्हें यकीन नहीं आता। वह हर वक्त मेरे साथ किसी साय की तरह ही रहते थे और जब वह बीमार रहने लगे तो सारी जायदाद करण के नाम कर दी और उसके कान में बस यही भरते रहे कि इस औरत का ख्याल रखना, इसे कभी घर की मालिक ना देना, इसे पाई पाई से मोहताज रखना, कहीं यह भागनी नहीं चाहिए, खूबसूरत है, इसे कोई भी शादी कर लेगा और तुम अकेले बेसहारा रह जाओगे। मैं चाहता हूँ सारी ज़िंदगी यह मेरे नाम पर ही गुजारे, सारी ज़िंदगी तुम्हारी माँ बनकर रहे। यह वह आखिरी अल्फाज थे जो मेरे पति ने मेरे बारे में अपने बेटे के दिमाग में किसी जहर की तरह भरे थे।
और वही जहर जब करण मेरे साथ उबलता था, उसने कभी भी मेरी इज़्ज़त माँ के हिस्से से नहीं की थी। मुझे कभी अपनी माँ की जगह भी नहीं दी थी। मैं बस उसके बाप की दूसरी बीवी थी। एक रोज मैं किचन में काम कर रही थी। क्या अचानक से मेरे दुपट्टे पर आग लग गई। मैं चिल्लाती हुई सहन में आ गई। जैसे ही मेरी चीख तेज हुई, बराबर वाली छत पर वही नौजवान खड़ा हुआ था। मुझे चिल्लाते हुए देखा तो फ़ौरन से नीचे उतरा और अपने घर की दीवार लांग कर मेरे घर में आ गया। उसने फ़ौरन से मेरा जलता हुआ दुपट्टा दूर फेंका, वरना मैं बुरी तरह से जल जाती। मैं इस वक्त बुरी घबराई हुई थी। इस नौजवान ने फ़ौरन से सामने रस्सी पर पड़ी चादर उतार कर मुझ पर लपेट दी। मुझसे पूछने लगा कि मुझे कहीं नुकसान तो नहीं पहुँचा। मैं बहुत ज़्यादा डरी हुई थी कि अचानक इस वक्त मेरे घर का दरवाज़ा खुला था, सामने करंट था। इस वक्त इस लड़के को मेरे पास खड़ा देखकर गुस्से से मेरे पास आया और इस लड़के का गिरवान पकड़ लिया और इससे गुस्से से पूछने लगा, कहने लगा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई और घर में आने की? मैंने कहा, करण, इसका गिरवान छोड़ो, इस लड़के ने तो मेरी जान बचाई है, मेरे दुपट्टे को आग लग गई थी। हालाँकि अभी सहन में मेरा गिरा हुआ दुपट्टा जल रहा था। मेरी बात सुनकर उसने गुस्से भरी नज़रों से मुझे देखा। कहने लगा, तुम चुप रहो, समझी? तुमसे तो मैं बाद में बात करूँगा। इस तरह के हथकांडों से किसी और को बेवकूफ़ बनाना। मुझे यह कहकर इस लड़के को गिरवान पकड़ते हुए झंझोटने लगा। कहने लगा, तुम जिस मकसद के लिए यहाँ आते हो ना, वह कभी पूरा नहीं होगा, होने दूँगा। मैंने कहा, करण, तुम गलत समझ रहे हो। मैं माँ हूँ तुम्हारी। क्यों मुझे इन बातों से जलील कर रहे हो? मैं रोने लगी। उस लड़के ने एक झटके से अपना गिरवान करण से छुड़वाया। कहने लगा कि मैं इंसानियत के नाते यहाँ पर आया था। उनका दुपट्टा जल रहा था। उनको आग लग सकती थी। मेरा और कोई मकसद हो सकता है? अपनी घटिया सोच अपनी हद तक ही रखो तो सही होगा। करण इस लड़के से कहने लगा था कि क्यों, क्या यह तुम्हारी माँ लगती है? क्यों आए थे यहाँ इन्हें बचाने? दुपट्टा जल रहा था तो जलाने देता क्या? तकलीफ़ थी। यह सुनकर मैं हैरत से करण की तरफ़ देख रही थी, यानी कि इसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता था कि मैं जीऊं या मर जाऊँ। वह लड़का कहने लगा, यह मेरी कुछ भी है या नहीं, मैं नहीं जानता, लेकिन अगर उन्हें कुछ भी नुकसान पहुंचेगा और मैं अगर देखूँगा तो मैं ज़रूर उन्हें बचाऊं, बचाने आऊँगा। तुमसे जो होता है कर लो। यह कहना था कि करण ने इसके मुँह पर थप्पड़ मार दिया। उस लड़के ने भी अपना हाथ नहीं रोका था। दोनों ही गुस्से से लाल हो चुके थे। यह देखकर तो मैं परेशान होकर रह गई थी। बड़ी मुश्किल से मैंने दोनों को पीछे हटाया। इस लड़के के आगे हाथ जोड़े कि तुम जाओ यहाँ से। वो लड़का करण को लड़ता देखता हुआ दरवाजे से जाने की वजह से इस दीवार पर लग गया, वापस गया। यह देखकर करण बड़े अजीब अंदाज से मेरे पास आया, मेरे दोनों बाजू पकड़ ली और कहने लगा, वो तो यहाँ से बुलाती हो तुम अपने आशिक को। फिर वह कहने लगा कि जो तुम चाहती हो मैं होने नहीं दूँगा, मैं तुम्हारा गला दबाकर दूँगा, किसी सहन से तुम्हें मार कर दफना दूँगा, लेकिन यह मत समझना कि तुम्हें छोड़ दूँगा। वो तो जैसे सारे तमीज ही भूल गया था। इसके बाद करण घर के बाहर ताला लगाकर जाने लगा। उसने बराबर घर की दीवार पर करंट की वायर लगा दी थी ताकि कोई भी घर पर ना आ सके। रात को मेरे मोबाइल पर एक मैसेज आया कि मेरे होश उड़ गए। इस मैसेज पर लिखा था कि वॉशरूम में जाओ और मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ। यह सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। अब तक मैं यही समझ रही थी कि शायद यह मेरा वहम है कि कोई वॉशरूम से मुझे देखता है, लेकिन यह शक मेरा वहम नहीं था। कौन था वह शख्स? मेरा दिल बैठने लगा था। मैंने मोबाइल ऑफ करके रख दिया, लेकिन फिर भी मुझे पूरी रात नींद नहीं आई। मैं जागती रही। सुबह जब मेरी नौकरानी आई तो मैं बुखार में पड़ी थी। मैंने उसकी मिन्नतें की, वह एक रात मेरे पास रुक जाए, मैं बीमार हूँ, कोई ख्याल रखने वाला नहीं है। वह मेरी बात सुनकर मान गई। रात हुई तो करण के आने का वक्त हुआ तो मैं नौकरानी को अपने कमरे में छुपा लिया। मैं नहीं चाहती थी कि करण को इस बात का पता लगे कि घर में मेरे अलावा कोई और भी है। मैंने करण को खाना दिया और अपने कमरे में जाते ही कमरे की लाइट बंद कर दी और खुद कमरे में छुप गई, क्योंकि जो कोई भी था वह मेरे कमरे में आकर मुझे झांकता था। वॉशरूम में कोई कमरा ना था। मैंने अपनी नौकरानी को चादर उड़ा दी और उसे वॉशरूम जाने के लिए कहा। वह वॉशरूम चली गई। मैं अपने कमरे में पर्दों के पीछे छुप गई। कुछ देर बाद यही हुआ था। मेरे कमरे का दरवाज़ा बड़ी आहिस्ता से खुला था। एक शख्स खुद पर कई साल ओढ़े मेरे कमरे में दाखिल हुआ और पहले वॉशरूम के दरवाजे के छोटे से होल से वॉशरूम के अंदर झांकने लगा। मैं फौरन पर्दे से बाहर निकली और पीछे से इस शख्स को दबोच लिया और शोर मचा दिया। वह शख्स मुझे अंधेरे में नजर नहीं आ रहा था, मगर वह मुझे अपने आप को छुड़वा रहा था। चोर की आवाज पास से करण मेरे कमरे में आ गया। जैसे ही लाइट खोली, नौकरानी भी वॉशरूम से बाहर निकल आई। सामने खड़े शख्स को देखकर मेरे तो होश उड़ गए। वह मेरा पहला पति था जिससे मेरी बचपन में ही शादी हुई थी, लेकिन वह शादी के बाद मुझे छोड़कर चला गया था। फिर मालूम हुआ कि उसने किसी और से शादी कर ली है। मुझे भी तलाक दे दी थी। इसे यह देखकर मुझे हैरत हुई थी। वह तो बताने लगा कि इसे एक दूसरी लड़की पसंद थी, इसलिए उसने उससे शादी कर ली थी, मुझसे भी तलाक दे दी थी। लेकिन शादी के चंद साल बाद ही इस लड़की की मृत्यु हो गई और इस शख्स ने दूसरी शादी नहीं की। अपने बेटे को भी अकेला ही पाला है। लेकिन इसने मुझे अपने घर के बराबर वाले घर में देखा तो इसे मेरे बारे में मालूम हुआ तो इसे अफसोस होने लगा। वह मुझे अपनाना चाहता था, और इस मामले में कई बार करण से भी बात कर चुका था, लेकिन करण माना इसलिए उसने अपने बेटे को हमारे घर भेजना चाहा, लेकिन करण की इससे भी लड़ाई हो गई। जब भी नहाने जाती, दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ इसके कमरे के वॉशरूम में जाती थी और वह दीवार लांघ कर मेरे घर पर आ जाता था। पहले यह देखा कि कहीं मैं जल्दी बाहर तो नहीं आ जाऊँगी, फिर वह मेरे मोबाइल को खोलकर उसमें से मेरा नंबर लेने लगता कि मुझसे बात कर सके। यह सब सुनकर इस शख्स ने करण की मिन्नतें की कि वह मेरे साथ जुल्म ना करे और मेरी शादी इससे करवा दे। पहले तो करण नहीं माना, लेकिन बाद में उसने खुद ही मेरी शादी उस शख्स से करवा दी। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। Thank you so much. मिलते हैं एक अगली कहानी में और वो भी इंटरेस्टिंग कहानी में। Wait for.